देश के प्रधान मंतरी नरिन मोदी ने कोरोना संकर्मन के कारण देश के 130 करोण नागरीकों के लिए राहत पेकेश की घोशना की जिसमें पहले तीन महीने फिर अब नौमबर तक देश के करीब 80 करोड गरीब नागरीकों को फ्री अनाज देने के निर्देश दिये लेकिन विदीशा जिल्ले के गन बास्ता तेसिल की शास्की उचित मुल्यों की दुकान पर नागरीकों से अनाज के बढ़ले रूपे लिए जा रहे हैं जब इस विशाय में छेतर की फूड अधिकारी मीना सोनी से बात की तो उनका कहना था कि प्रधान मंतरी के चेनल पर भा अधिकारी ने बिलकुल सही बोला है उसका कहना जे है कि जिस तरह से बीस लाग करोड रुपे का लौन लोगों को दिया जाना चाहिए था मगर आज तक एक भी व्यक्ति नहीं मिला जो कह सके कोरोना काल में बीस लाग करोड रुपे का किसी को लौन मिला है वही बात देश के प्रधान मंत्री जी ने जब कहा कि नवंबर तक देश के आधी से अधिकावादी को साथ परसेंट से अधिकावादी को हम निस्वल्क खाद्दान प्रधान करेंगे हमें भी उम्मी जगी थी कि हो सकता है मोदी जी इस बार सही बोल रहे हो मगर फूड आवीसर का व्यान अपने आप में दरसाता है कि मोदी जी ने जो बोला था वह सही नहीं है इदी कॉंग्रेस बोलती तो हमारे भाज़पा के मित्र बोलते कि कॉंग्रेस को तो आरूप लगाने की आदत है जब भारती जन्ता पार्टी की प्रदेश की सरकार के अधिकार ही बोल रहे हूं कि हम किसी को निस्वल्क नाज नहीं दे रहे हर चीज ससुल्क है और हम धन्वाद देना चाहेंगे सोनिय गांदी जी और मनमौन सिंगी को के दिये उस समय कॉंग्रेस की यूपिय सरकार एक रुपे किलो पे गहूं और एक रुपे किलो पे चावल देने का निर्णा नहीं ले थी तो आज इस देश की जन्ता का क्या असर होता कितनी परहसान होती है तो सोच कही हमें अपने आप में डर लगता है हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 निउस हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भूले